दोस्तों, मेरे ठीक पीछे आप चिमाजी अप्पा का जो पुतला है उसकी तस्वीर जो है वो देख पा रहे होंगे। हालांकि आज मैं यहाँ पर मौजूद इसलिए हूँ क्योंकि, अ, यहाँ, अ, थोड़े ही समय में जो है यहाँ सीधे तौर पर Geeta Bharat Jain जो कि mira bhayandar की विधायक है, अ, साथ ही उनके साथ, अ, धारावी जंजी जंजीरे धारावी किला की जो जतन समिति है उसके कुछ लोग यहाँ पर उपस्थित रहने वाले हैं। आज का जो कार्यक्रम है दोस्तों, वो कार्यक्रम सीधे तौर पर पेशवाओं के नौवें वंशज Dr Udaysingh Peshwa इनको श्रद्धांजलि देने के लिए है, क्योंकि पुणे में उनका निधन हुआ और निधन के बाद कहीं ना कहीं उनको श्रद्धांजलि देने के लिए, उनकी पुण्य आत्मा को शांति मिले इस चीज़ के लिए श्रद्धांजलि देने के लिए कुछ ही समय में यहाँ पर सभी के सभी लोग मौजूद रहेंगे। उनसे भी बातचीत करने का प्रयास करेंगे, साथ ही, अ, Rohit Suvarna के साथ साथ Geeta jain से बातचीत करने का प्रयास करेंगे कि उनका इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना है। सर, आज हम जंजीरे धारावी किला पर मौजूद हैं, देख रहे हैं यहाँ पर हमारे जो, अ, पूर्वज या आप कह सकते हैं महाराज, राजा महाराजा जो रहे हैं, जिन्होंने, अ, महाराष्ट्र की संस्कृति को बनाए रखने के लिए अपनी जान जो है वो भी दे डाली, आज उनका पूजन जो है उनको किया गया, श्रद्धांजलि दी गई है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, महाराष्ट्र के आराध्य दैवत छत्रपति शिवाजी महाराज जी के पोते छत्रपति शाहू महाराज, इनका जो, इनके दूसरे जो पेशवा थे बालाजी विश्वनाथ भट्ट, ये उनके सुपुत्र हैं, अ, नरवीर चिमाजी अप्पा। और उन्होंने कोंकण प्रांत में जो पोर्तुगीज़ों से अत्याचार और महिलाओं के साथ जो अत्याचार और धर्मान, धर्मांतरण जो होता था इस, इस इलाके में, विशेष करके वसई में, उसके खिलाफ इन्होंने संघर्ष किया, युद्ध लड़ा और पोर्तुगीज़ों को बुरी तरह से हराया। और वसई का किला और mira bhayandar का जंजीरे धारावी किला और घोड़बंदर किला, पूरा कोंकण प्रांत उन्होंने काबिज़ किया। और काबिज़ करने के कारण आज इस शहर में दो बहुत खूबसूरत, बहुत देखने लायक ये किला है।
बिल्कुल।
अ, नरवीर चिमाजी अप्पा जी मूल के कोंकण प्रांत के श्रीवर्धन के हैं और उनके पिता पुणे में आए। छत्रपति परिवार में उन्होंने पूरा अपना जीवन योगदान दिया, संघर्ष किया और स्वराज्य की लड़ाई, मराठा साम्राज्य को उन्होंने 106 साल तक उस परिवार ने पूरे देश के लिए संघर्ष किया और लड़ाई लड़कर स्वराज्य को टिका के रखा। लेकिन देखिए, नरवीर चिमाजी अप्पा जी इस प्रांत में आने के कारण सभी किले आज भी उनके नाम पर नाम से जानी जाती है। लेकिन ये किला, ये हमारा mira bhayandar का शान है, क्योंकि ये भी उतना ही पहाड़ के ऊपर है। एक तरफ आप देखेंगे गुजरात की तरफ से आने वाला मुंबई को जोड़ने वाला अरबी समुद्र है और दूसरी तरफ कल्याण की तरफ जाने वाला उल्लास नदी, और ये सभी के बीच में ही ऐसा किला आमदार मैडम और हमारे भूतपूर्व खासदार राजन विचारे जी के मेहनत से 10 करोड़ रुपए की निधि इस किले को मिला हुआ। उस निधि से शहर का विकास भी होगा, किले का विकास होगा और यहाँ पर पर्यटन आना चाहिए। हाल ही में Maharashtra state tourism development corporation से भी मैडम ने लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए की निधि भी लाई है। तारोड़ी, चौक और डोंगरी, ये तीन ही गांव का विशेष करके पर्यटन क्षेत्र करके इसका विकसन होने वाला है। और आज जो श्रद्धांजलि सभा रखी गई थी वो चिमाजी अप्पा जी के परिवार के नब्बे वंशज, उनका बुधवार को डॉक्टर उदय सिंह पेशवे जी का पुणे में देहांत हुआ। उनके, उनके आत्मा को, उनके पुण्यात्मा को शांति मिलने के लिए यहाँ के mira bhayandar के गढ़ प्रेमी, mira bhayandar के शिव प्रेमियों ने, शिव भक्तों ने मिलकर आमदार जी और mira bhayandar महानगर पालिका के नवनिर्वाचित उपायुक्त Sanjay Donde जी, इनके उपस्थिति में हमने आज उनको आदरांजलि अर्पित किया।
मैम, क्या कहना चाहेंगे आप? आज आपने भी, आप भी श्रद्धांजलि जिस वक्त दी गई उस वक्त आप मौजूद थी, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये हमारा कर्तव्य है कि जब जब ऐसी कोई भी आ, कोई भी ऐसा कार्यक्रम जब रखा जाता है तो ये एक हमारा प्रयास है कि जो हमारे वंशज पूर्वज हैं, जिन्होंने बहुत बहादुरी से अपने ये किले के किले के ज़रिए हमारे देश की रक्षा की, हमारी महिलाओं की रक्षा की, हमारे धर्म की रक्षा की। अगर हम यहाँ उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करने भी नहीं आ सकते तो शायद हम कहीं ना कहीं अपने इतिहास पे गर्व नहीं करते, इतिहास का आदर नहीं करते। बस वो आदर व्यक्त करने के लिए और जैसे हमारे रोहित जी ने बताया, डॉक्टर उमेश पेशवा जी के, उदय पेशवा जी के श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, क्योंकि वो चिमाजी अप्पा के पेशवा जी के वंशज हैं, तो मुझे लगा कि हमें ज़रूर से ऐसे बहुत सुंदर इतिहास को याद करने के लिए, उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए ज़रूर जाना चाहिए और दिल से आज मैं उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करती हूँ।
मैम, जैसा अभी रोहित जी ने भी पर्यटन की बात की, कितनी कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो पर्यटन है, खासकर किलों की सुंदरता को देखते हुए वो आकर्षित हो और किलों के रखरखाव में किस तरीके से आ, कोशिश जो है, भूमिका जो है निभाई जाएगी?
देखिए, मैंने और विचारी जी ने मिलके यहाँ 10 करोड़ की निधि लाई है, जो अभी भी है, लेकिन कुछ तांत्रिक कारणों से वो निधि यहाँ हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं किले पे। किले के लिए लाई हुई निधि है और ये जो तांत्रिक अड़चन है वो बहुत जल्दी दूर करके इस किले का भी बहुत अच्छी तरह, जैसे हमारा घोड़बंदर किला हुआ है, उसी तरह Janjeera Dharavi किला भी होगा। और पर्यटन में हमने ये कल्पना की थी कि जल मार्ग से जहाँ जेट्टी हर जगह अवेलेबल है, घोड़बंदर की हो रही है, वसई की हो गई है और यहाँ तो हम जल मार्ग से ऐसे किला दर्शन यानी हेरिटेज वॉक करके जो संकल्पना थी हमारी वो भी ज़रूर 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 आने वाले कुछ समय में कंप्लीट की जाएगी। और मुझे लगता है एक बहुत अच्छा उदाहरण ये हेरिटेज वॉक का रहेगा, लोगों को इतिहास के साथ साथ मनोरंजन भी मिलेगा।
जी, तो जैसा आपने देखा, हमने इसको लेकर विधायक Geeta jain और Rohit Suvarna दोनों से बात की, जिनका कहना है कि अपने महापुरुषों और आराध्य देवों को कभी भूला नहीं जाता, बल्कि उनको हमेशा याद किया जाता है। इसके अलावा Dr Udaysingh Peshwa को श्रद्धांजलि देने को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा, ये भी आपने सुना। इसी के साथ साथ Geeta jain ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भी क्या कहा, ये आपको हमने सुनाया। Geeta jain के इस दौरे पर और Rohit Suvarna के बयान पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और बने रहिए MB Live के साथ।